हे हेलो कैसे आप लोग उमीद करतों बहुत से होंगे आप लोग सो मैसल डॉक्टर आकास सिंग और आप देखना शुरू कर चुके हैं आकास सिंग बैलोजी टुटोरियल तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि वेटनरी 2021 की जो कटाफ हो सकती है एक्सपेक्टेड कट करें तो पिछले साल के कटाफ पर थोड़ा हम जोर डालते हैं समझते हैं देखिए पिछले साल का जो कटाफ रहा वो अन्रिजर्व कटेगरी के लिए वो 525 तक लास्ट मॉप अप राउंड में मिला था तो अभी इस साल की कटाफ क्या हो सकती बहुत छोटा सा वीडियो मे बना के आपको बता दे रहा हूं कि expected cut-off क्या हो सकती है और उसी के basis पर आप counseling करेंगे सबसे पहले मैं आपको यहां पर exact number नहीं बताऊंगा exact mark नहीं बताऊंगा मैं आपको बताने जा रहा हूं कि expected cut-off है और ओभी range में बता रहा हूं अभी जितनी भी चीजे range में बता रहा इसका जो भी cut-off expected cut-off के बारे में बात करने वाला हूं तो उसमें कैसा मैं range इसलिए रहा हूं क्योंकि कई बर क्या होता है अगर suppose मैंने exact ऐसा बोला कि 528 राइट तो बहुत सारे बच्चे जमशन लगाते हैं कि चलो 528 है तो 525 तक ही रहेगा minimum यह हो सकता है तो मैं ऐसा नह रहे हैं चली तो सबसे पहले हम बात करते हैं unreserved category यानि open category के लिए तो open category के लिए पिछली बार जो गया था 525 गया था इस बार ऐसा हो सकता है कि यह cut-off जो है अगर हम बात करें तो मैं एक range बता रहा हूं 527 से लेके 535 तक के बीच में यह हो सकता है unreserved category के लिए 527 से लेके 535 तक हम बात करें OBC की तो OBC में भी से ऐसा ही होगा आप जानते हैं OBC में बहुत ज़्यादा benefit तो होता नहीं reservation का और EWS में भी यही है तो 527 तो 535 यह आप unreserved और OBC और EWS के लिए यह मेरे तरब से expected cut-off हो सकते हैं वहीं पर हम बात करें SC की तो SC का जो cut-off हो सकता है वो करी range दिया हुआ है यह जो range बता रहा हूं इसमें cut-off ऐसा यहां तक बच्चों को seat मिल सकती है और वहीं हम बात करें ST की ST की हो सकती है 408 से लेके 412 तक तो यह overall panic scenario बता है अब सुनिए जैसा आपका marks हो उसी के basis पर आपको जो allotment करना चाहिए जो भी seat का यह college का उसी के हिसाब से करना चाहिए अब देखें मैंने आपको पिछले वीडियो में बोला था कि मैं आपको एक seat matrix वाली वीडियो आपके सामने रखोंगा तो वो seat matrix वाली वीडियो यह cut up मैंने यह सोचा कि पहले cut up आपको बताते है उसके expected cut up बताते है उसके business पे हम seat matrix वाली वीडियो आपको देंगे और साथ यह साथ मैं आपको उसमें यह भी बताऊंगा कि आखिर आपका एक particular जो आपको mop up round तक पूरा का पूरा try करना चाहिए कई बार ऐसा होता है कि कुछ बच्चे जो है छोड़ देते seat को तो वो आपको मिल सकता है वहाँ पे इसलिए हार नहीं माननी है last तक mop up round तक जाना है यह तो रही कि 15% seat के लिए cut up की बार अचा अलग अलगी state में देखें जैसे मैं महाराष्टा में हूँ तो महाराष्टा की बात करें तो महाराष्टा में क्या होता है कि MBBS का ही cut up कम जाता है other state से तो इसलिए यहाँ पर automatic अगर हम state wise देखें जैसे यहाँ पर जो माप सु इंविश्टी है उसमें 5 college है उन 5 colleges की अगर हम बात करें तो उनका cut up already जो है वो cut up ही ज्यादा जाता है तो या तो वह 50% वाले में आ जाते है अपने state में आसानी से उनको ज्यादा नंबर होगा तब मिल पाएगा तो वहां पर cut up थोड़ी higher चली जाती है तो एक थोड़ा सा loss हो जाता है तो यह state wise देखें तो भी आपका अगर cut up देखें तो वह vary कर सकता ह कुछ state के लिए आसान हो जाता है और कुछ state के लिए थोड़ा सा tough हो जाता है तो उमीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो थोड़ा सा helpful लगी होगी मैं बहुत ज्यादा cut up के बारे में मतलब बहुत बड़ा वीडियो नहीं बनाना चाहता एक छोटा सा वीडियो जिससे अंदाजा लग जा आपका बिल्कुल भी time बेकार ना हो तो उमीद करता हूँ समझ में आई होंगी चीजें चलिए अभी तक के लिए इतना ही बाकी की next जो मैंने वीडियो बताई है वो जरूर मैं seat metrics वाली वह यहां पर डालूँगा अगर सही लगे information तो like करें चैनल को subscribe कर thank you thanks a lot